हर्याना में आपके राजे में भाजपा सरकार को दस साल हो गए दस साल की सरकार हो गई मैं आप सबसे ये पूछना चाहती हूँ क्या आपके बच्चों की सिक्षा में पिछले दस साल में कोई भी सुधार हुआ क्या सरकारी स्कूल अच्छे हुए क्या आपके इलाके में कोई अच्छा सरकारी इस्पताल है जा अच्छा इलाज होता हो जा दवाईयां फ्री मिरती हो क्या आपके घर में 24 गंटे बिजली आती है या बिजली फ्री है एसा कुछ नहीं होता है ना ऐसा अभी अनुराग भाई ने भी बिजली की गैस की पानी की कितनी तंगी है हर इलाके में मैं आपको बताना चाहूंगी कि दिल्ली और पंजाब दोनों जगे ये सभी काम हो रहे हैं दिल्ली और पंजाम में आम आदमी पार्टी की सरकार है सरकारी स्कूल अच्छे हो गए है शांदार हो गए है वहाँ पे बच्चों का भविश्य अच्छा बन रहा है सरकारी अस्पताल शांदार हो गए है जहां इलाज अच्छा हो रहा है फ्री हो रहा है जगे जगे महला क्लीनिक बन रहे हैं आप सब को किसी भी छोटी सी बिमारी के लिए अस्पतालों पे नहीं जाना होगा आपके इलाके में महला क्लीनिक होगा जिसमें आप अपनी छोटी मोटी बिमारी हैं सब ठीक हो फ्री और अच्छा इलाज इसके अलावा, अनुराग भाई ने भी बताया, महिलाओं का बसों में सफर फ्री है, बुजुर्गों के लिए, महिलाओं भी, बुजुर्ग महिलाओं के लिए भी, तीर्थ यात्रा का फ्री इंतजाम है, और अब हर महिला को हजार जार रुपे देने की योजना है, जैसा सबने बताया इधर, आपके हर परिवार में हर महिने कम से कम तीन से चार हजार रुपे की बचत होगी, ऐसा दिल्ली और पंजाब में हो रहा है, आप सब को मालूम हैं कि आम आद्मी पार्टी के मुखिया मेरे पती अर्विन के जिवाल, हर्याना के लाल है, उनके इसी कामों की वज़े से देश और दुनिया में हर्याना का नाम रोशन हो रहा है, अर्विन जी का जनम सिवानी गाउं में हुआ, हिसार में वो पले बढ़े, पिता जी हिसार में नौकुरी करते थे, बहुत ही साधारन परिवार, किसी ने सपने में भी नहीं सोचा होगा, कि हर्याना का ये लड़का बीज साल बाचा कर दिल्ली का मुख्य मंत्री बन जाएगा, कोई मामूली बात नहीं है, किसी चमतकार से कम नहीं है, एक और इत्फाक है, अर्विन जी का जनम 16 अगस 1968 को हुआ, उस दिन कृष्ण जनमाश्वी थी, यानि भगवान श्री कृष्ण के जनम का दिन, मुझे लगता है, भगवान जी अर्विन जी के जरिये जरूर कुछ खास करवाना चाहते हैं, वरना सोचिए, एक गाउ में पैदा हुआ लड़का, साधारन परिवार में पला हुआ जाकर एक दिन दिल्ली का मुख्य मंत्री बन जाए, कोई मामुली बात नहीं है, अर्विन जी ने जीरो से शुरूर किया, खुद की पार्टी बनाई और पहले ही चुनाओं में दिल्ली के मुख्य मंत्री बन गए, पूरे देश की राजनीती में भुचाल आ गया, जो काम कई बड़ी बड़ी पार्टिया नहीं कर पाई, आपके लाल ने कर दिया, आपके भाई ने कर दिया, कई बड़े बड़े नेता ऐसे काम नहीं कर पाई, आपके बेटे ने कर दिया, आपके भाई ने कर दिये, इन सभी की वज़े से मोदी जी आपके बेटे से आपके भाई से जलते हैं डरते हैं उनसे ये सब काम नहीं होते अच्छी सिक्षा अच्छा इलाज बिजली पानी ये सब काम उनसे नहीं होते डर के मारे उन्होंने आपके बेटे के काम रोकने के लिए उनको जबदस्ती जेल में डाल दिया जूटे ब्यान पर जूटे केस में कहते हैं केजी वाल चोर है मैं कहती हूं मोधी जी अगर केजी वाल चोर है तो इस दुनिया में कोई मांदार नहीं है भाजपा पार्टी को सिरफ सत्ता में बने रहने का मन है उसको पार्टियां तोड़नी आती है उसको विपक्ष के नेताओं को जेल में डालना आता है समाज के लिए काम करने में कोई दिल्चस्पी नहीं है लेकिन आपका बेटा, आपका भाई के इज्रिवाल शेर है वो मोदी जी के सामने जुकने वाला नहीं है आपको आज में हर्याना की बहू, आपकी बहू, आपकी बहल आप से पूछती हूँ, क्या हर्याना इस अफमान को चुपचा बदाश करेगा आपके बेटे ने हर्याना का पूरे देश और दुनिया में नाम रोशन किया है क्या आप सब चुपचा बैठे रहेंगे क्या आप अपने बेटे का साथ नहीं देंगे अभी 5 अक्टूबर को चुनाव है आप सभी भेनों को, माताओं को, भाईयों को आप सभी को वोट देने जरूर जाना है जरूर जरूर बीजेपी को एक वोट नहीं जाना चाहिए एक भी वोट बीजेपी को नहीं जाना चाहिए जारू का बटन दबाएंगे सब दबाएंगे आपको अपने बेटे को, अपने भाई अर्विन के जरिवाल को भारी भहुमत से जिताना है आमाद्वी पार्टी को भारी भहुमत से जिताना है ये बात अर्विन के जिवाल की निया हर्याना की इज़त का सवाल है आप सब को मालूम है आप सब टैक्स देते हैं जब कोई भी समान खरीदते हैं तो उसपर GST लगता है टैक्स लगता है आटा खरीदने जाती है हमारी माताय बेहने उस पर भी GST लगता है टैक्स लगता है बीजेपी ने उस पर भी टैक्स लगा दिया आप सरकारी खजाने में पैसा जमा कर रहे हैं तो आपका अधिकार बनता है कि सरकार आपको बूल सुवीधाएं दें बिजली पानी अच्छा इलाज अच्छी सिक्षा भाजपा से ये नहीं होगा इसके लिए आपके बेटे ने आप सब के लिए पाँच गैरंटी दी है पहली गैरंटी दिल्ली और पंजाब की तरें घरेलू बिजली फ्री होगी 24 घंटे बिजली मिलेगी दूसरी गैरंटी दिल्ली और पंजाब की तरें हर शहर हर गहाँ में सरकारी अस्पतार शांदार होंगे महला क्लीनिंग बनेंगे जहां अच्छा और फ्री इलाज होगा तीसरी गैरंटी हर गहाँ हर शहर में सरकारी स्कूल शांदार होंगे जहां सिक्षा फ्री योगी बच्चों का भविश्य बनेगा आपके बच्चों के लिए अच्छी सिक्षा मिलेगी चौती गैरेंटी हर बहन को हर माथा को हर सखा को हजार हजार रुपिया हर वहीना मिलेगा दिल्ली और पंजाब में ये योजनत जल्दी लागो होने वाली है और पांच्वी गैरेंटी हर बेरोजगार युवा को रोजगार मिलेगा इसमें महिलाएं भी आती है इसके अलावा किसानों को वेपारियों को खिलारियों को हमारे और भाईयों को भी सब की खुशाली और विकास के लिए आपके बेटे अरविन केजरिवाल ने धेरो प्लैनिंग की हुई है आप दिल्ली में इस समय मिनिमम वेजीज में सबसे ज़ादा आप मान दे दिल्ली में मिलता है आपको पताओना चाहिए आशा वरकर्द भेनों के लिए भी आपके बेटे ने आपके भाई ने बहुत योजनाए बनाई है आपके बेटे ने आपके भाई ने दिल्ली बदली है पंजाब बदला है अब आप सबको हर्याना अपना घर बदलने की जिम्मेदारी देनी है आप सबका वोट बहुत कीम्ति है इसको सो समझ कर देना आप सबको जरूर जाना ए अपर फिर से कह रही हूँ वोट देने जाना है और जाडू का बटन दबाना है हम सब मिलकर एक नया हर्याना बनाएंगे जेहिन राम राम